नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि गाइस अगर आपके फ़ोन में भी Play Store Se Koi Bhi एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं हो रही है तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व करेंगे। गाइस बहुत सारे लोगों की कमेंट आ रही है कि Play Store से हमारी जो एप्लीकेशन है वो डाउनलोड नहीं हो रही है, बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है मैं आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो गाइस अगर आप भी जानना चाहते हो कि Play Store से एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं हो रही है, इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले गाइस अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। तो सबसे पहले हमें इसके लिए करना क्या होगा, सबसे पहले तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि बहुत सारे लोगों के अंदर अलग अलग प्रॉब्लम आ रही है। जैसे किसी के अंदर जो डाउनलोडिंग पेंडिंग्स प्रॉब्लम आ रही है, किसी के अंदर जो कुछ और एरर आ रहा है और किसी के अंदर प्ले स्टोर ओपन करने के बाद डायरेक्ट से जो है बैक हो जा रहा है, ठीक है ना। तो इस तरह से बहुत सारे लोगों के अंदर अलग अलग प्रॉब्लम आ रही है। तो कैसे प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो हमें अपने फ़ोन में करना क्या होगा, प्ले स्टोर को ओपन करना होगा। अब जैसे ही हम अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करेंगे उसके बाद हमें क्या करना होगा, सबसे पहले गाइज आप देखेंगे ऊपर की साइड में आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्रोफाइल वाला, तो आपको अपनी प्रोफाइल पे क्लिक करना होगा। अब जैसे ही आप अपनी प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना होगा, आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आप देखेंगे नीचे की साइड में सेटिंग्स वाला ऑप्शन आपको दिखाई देगा, तो सेटिंग्स पे क्लिक करना होगा। अब जैसे ही आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आप देखते हो आपको एक ऑप्शन मिलता है नेटवर्क प्रेफरेंस, ठीक है। तो नेटवर्क प्रेफरेंसेस एक ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, इसके ऊपर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन यहाँ पर शो हो जाएंगे। यहाँ पर देखते हो auto update apps, auto play videos and auto download preference, तो ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, इन तीनों सेटिंग को अच्छे से कर लेना है। इसी के अंदर कुछ ऐसी प्रॉब्लम रहती है जिसकी वजह से आपकी ऐप जो डाउनलोड नहीं होती, ठीक है ना। इसके अलावा और भी दो तीन सेटिंग है जिसकी वजह से भी आपके फ़ोन में ये प्रॉब्लम आ जाती है। तो चलिए सबसे पहले ये समझ लेते हैं। तो सबसे पहले तो देखते हो ऑटो डाउनलोड प्रेफरेंसेस है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपके फ़ोन में आस्क मी एवरी टाइम, यहाँ पर अगर ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट है तो आपको इसे ओवर एनी नेटवर्क के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है ना। उसके बाद ओके पे क्लिक करना होगा। अब सेकंड वाला ऑप्शन है ऑटो अपडेट ऐप्स, इसके ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पर होगा डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स, ठीक है ना। तो यहाँ पर यही आपको सेट करके रखना है। अगर आपके फ़ोन में गलती से वाईफाई है या फिर ओवर एनी नेटवर्क है तो ये यहाँ पर आपको ऑन नहीं रखना है। इससे क्या होता है कि गाइस जब भी आप आपके फ़ोन में एप्लीकेशन के अंदर कुछ अपडेट आता है तो ऑटोमेटिकली एप्लीकेशन जो अपडेट होना स्टार्ट हो जाती है और अपडेट चलता रहता है एप्लीकेशन का, जिससे आप किसी एप्लीकेशन को डाउनलोड करने जाते हैं वो एप्लीकेशन जो डाउनलोड नहीं होता, बार बार ये प्रॉब्लम जो आ सकती है, ठीक है ना। तो इसे यहाँ पर डोंट ऑटो अपडेट के ऊपर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर ओके पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर ये सेट हो जाएगा। उसके बाद ऑटो प्ले वीडियोस वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और इसे भी जो है यहाँ पर डोंट ऑटो प्ले वीडियोस पर सेट करेंगे। यहाँ पर गाइस अगर ऊपर कहीं पर भी आपको सेट है तो इसे भी नीचे की साइड में करके आपको जो है कर देना, उसके बाद ओके पे क्लिक कर देना, ठीक है ना। उसके बाद क्या होगा कि आप नीचे की साइड में देखेंगे तो यहाँ पर आपको जो है एक ऑप्शन मिलता है अबाउट वाला, इसके ऊपर क्लिक करना होगा। उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा यहाँ पर आप देखेंगे प्ले स्टोर वर्जन, यहाँ पर आप देखते हो प्ले स्टोर वर्जन, इसके नीचे की साइड में अपडेट प्ले स्टोर का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर इसके ऊपर हमें क्लिक करना होगा। यहाँ पर आप इसके ऊपर भी क्लिक कर सकते हो। अगर अपडेट प्ले स्टोर का ऑप्शन आ रहा है तो इसके ऊपर क्लिक कीजिए, अगर नहीं आ रहा तो अपडेट वर्जन के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अब जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद एक तो अंडरस्टूड का ऑप्शन आ रहा है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर ये जो बैकग्राउंड में जो है अपडेट होना स्टार्ट हो जाएगा और ऑटोमेटिकली हमारे फ़ोन में जो अपडेट हो जाएगा। अब गाइस क्या होता है कि हमारे फ़ोन में मोस्टली यही प्रॉब्लम होती है जिसकी वजह से हमारे फ़ोन में जो है एप्लीकेशन ओपन नहीं होती, ठीक है ना। गाइस अगर इतना करने के बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है तो ठीक है, अच्छी बात है। अगर नहीं होती तो मैं आपको एक और ट्रिक बताता हूँ। आपको क्या करना होगा, अपने फ़ोन में जो प्ले स्टोर की एप्लीकेशन है उसके ऊपर क्लिक करके होल्ड करना है। उसके बाद इस तरह का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको ऐप इन्फो का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपकी सेटिंग्स आ जाएगी एप्लीकेशन की। उसके बाद गाइस आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आप नीचे की साइड में देखेंगे, यहाँ पर आप देखते हो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है फोर्स स्टॉप। तो यहाँ पर पहले फोर्स स्टॉप पे क्लिक कीजिए, ओके पे क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पर क्लियर डेटा वाला ऑप्शन आएगा, क्लियर डेटा पे क्लिक कीजिए और उसके बाद क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करके डिलीट ऑल डेटा वाला ऑप्शन ओके कर दीजिए, ठीक है ना। इससे क्या होगा कि प्ले स्टोर का सारा डेटा यहाँ से जो क्लियर हो जाएगा। अब गाइस आप अपनी प्ले स्टोर में जाइए और किसी भी एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है उस एप्लीकेशन को आप सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद एप्लीकेशन जो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो अब यहाँ पर मैंने इसका डेटा क्लियर कर लिया। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये जो हमारे सामने जैसे ही ओपन होगा मैं आपको डाउनलोड करके भी बता देता हूँ, ठीक है ना। तो एप्लीकेशन हमारे सामने ओपन हो चुकी है। अब किसी भी एप्लीकेशन को हम यहाँ पर जो है आपको आपके सामने जो है डाउनलोड करके बता देते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर एग्जांपल के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर कोई भी अगर एप्लीकेशन सेलेक्ट करते हैं, जैसे यहाँ पर शॉप्सी सेलेक्ट करते हैं, इसके ऊपर हम क्लिक करते हैं और उसके बाद यहाँ पर ये जो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। और गाइस देख सकते हो यहाँ पर ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुकी है और गाइस कुछ ही सेकंड के अंदर ये डाउनलोड हो जाता है। हमारी जो प्रॉब्लम है वो हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो चुकी है। प्ले स्टोर में किसी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है तो ईजिली आप जो है डाउनलोड कर पाएंगे, आपकी जो प्रॉब्लम रहेगी वो हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। तो इस तरह से गाइस अगर आपके फ़ोन में भी प्ले स्टोर से कोई एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं हो रही है तो इस तरह से इस प्रॉब्लम को आप जो सॉल्व कर सकते हैं।